आपको पता है धेश में सबसे ज़्यादा जमीन किसके पास है जवाब है सेना के पास है दूसरे नमबर पर जमीन सबसे ज़्यादा किसके पास है जवाब है भारतिय रेलवे लेकिन क्या आप जानते हैं कि तीसरे नंबर पर कौन आता है जिसके पास सबसे ज़ादा जमीन है लैंड बैंक है क्योंकि ये तीसरे नंबर वाला ना कोई मंत्राले है ना कोई सरकारी विभाग और ना कोई प्राइवेट कमपनी ये तीसरे नमबर वाला है वक्फ बोर्ड ये वक्फ बोर्ड की हैसियत है अब जरा वक्फ बोर्ड की ताकत भी जान लीजी ये किसी भी संपत्ती पर अपना दावा ठोक सकता है और इसके खिलाफ कोई भी सिविल कोट में अपील भी नहीं कर सकता याई विवाद हुआ तो फैशला सुनाने का अदिकार भी इसी वोर्ड के ट्रिबेर्ल के पास है मतलब ये है कि जाच कया अदिकारी भी इनका अदालत भी इनकी जज़ बी इनका और फैसला भी इनका और ये खुद अर्चीस का डिसिजन लेते हैं लेकिन मोदी सरकार ने इस बिल लेकर आई है ओवेसी कह रहे हैं कि बीजेपी मुसल्मानों की बड़ी दुश्मन है और अखिलेश यादव की पार्टी के सांसद मुहिबुल्ला नद्वी तो दो कदम आगे निकलते हुए चनौती दे रहे हैं कि कुरान में क्या लिका है इसलाम में क्या लिका है ये कर ही नहीं सकते न मैं तैक करूंगा यहीं नहीं उकसाने वाली भाशा में वो कह रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि जनता अपने हकों के लिए और समिधान की रक्षा के लिए सणकों पर आ जाए सवाल है कि वक्फ बोट की यार में बोट बैंक वाला खेल शुरू हो गया है आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल बहस वक्फ की जमीन खिसकने वाली है और क्या वाकई वक्फ की जो ताकत है वो अल्लिमिटेट है उसको लिमिटेट करना बड़ा वशक एमेंडमेंट बिल 2024 यह एक कानून से बना हुआ कुछ अधिकार आपके भी छीने जा रहे है उसके लिए हम लोगों को लड़ना पड़ेगा आपके लिए इस तरह के गोलमोल बात आप नहीं कर सकते हो वक्फ बोल्ड की ताकत और हैसियत देखिए किसी भी संपत्ति को वक्फ की संपत्ति घोशित करने का अधिकार वक्फ से जुड़ा केस किसी सिविल कोर्ट में नहीं चलेगा विवाद हुआ तो केस के सुनवाई वक्फ के ट्रिब्यूनल में ही होगी एक बार जब कोई जमीन वक्फ के पास चली गई तो फैसले को पलट नहीं सकते यहां तक कि केंद्र और राज्ज सरकार भी वक्फ के फैसले में दखल नहीं दे सकते मोधी सरकार ने इस खानून पर कैंची चलाने के लिए खदम बढ़ा दिये हैं तो विपक्ष आगबबूला हो गया इस बिल का समर्तन किजे करोरों लोगों का दुआ मिलेगा किसी रिलिजियस बोडी का जो फ्रीडोम है उसमें कोई हस्तेशिप नहीं किया जा रहा है आप देश को बाटने का काम कर रहे हैं जोडने का काम नहीं कर रहे हैं आप दुश्मन हैं मुसल्मानों के उसका सबूत ये बिल है कहा से ये मुसल्मान दिरोती है अरे मंदीर और संस्ता में अगर अंतर आपको नहीं समझ में आ रहा है अखिलेश यादो की पार्टी के सांसत मोहिबॉला नद्वी तो चार कदम आगे निकल गए अब आप एक हैरान करने वाला आकड़ा देखिए सेना के पास 18 लाख एकड़ रेलवे के पास 12 लाख एकड़ और वक्त बूर्ड के पास 8 लाख एकड़ जमीन वैसे वक्त पर सियासत नई बात नहीं है 2014 के चुनाव से एन पहले मनमोहन सिंग सरकार ने एक जनादेश जारीकर दिल्ली में 123 संपत्ती वक्त को दे दी जिसे बीजेपी ने खुला तुष्टी करण कहा था और इसका खुलासा करीब दो साल पहले हमने इसी कारिक्रम में किया था लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि वक्त के नाम पर सियासत कौन कर रहा है आज इसी मुद्दे पर होगी देश की सबसे बड़ी वहस और अब वक्त है आरपार के सुपरसिद विश्टलेशन का वक्त की ABCD समझाने वाला विश्टलेशन आज आपके समक्ष में लेकर आ रहा हूँ ये आपको बताएगा कि अभी क्या है और नया कानून बना तो क्या होगा किसी भी समपत्ती को वक्त अपनी समपत्ती घोशिस करता है ऐसा अभी है लेकिन नया कानून बना तो नोटिस देना होगा जाच में तैह होगा कि समपत्ती किसकी है आप अभी वाला कानून चाहते हैं ये नया कानून चाहते हैं ये ट्वीट करके बताएए केवल मुस्लिम पुरुशी वक्फ बोट के सदस्य हो सकते है यहाँ पे मुस्लिम महिलाओं को भी हक मिलेगा और गैर मुस्लिमों को भी वक्फ बोट में वो शामिल होंगे इससे न्याय संगत काम होगा बढ़ता हूं मैं आगे संपत्यों के सर्वे काम वक्फ का सर्वेयर करता है यानि वक्फ तय करता है कि उसकी जमीन कौन सी है वक्फ तय करता है कि उसका सर्वेयर कौन होगा वक्फ ही निर्णे करता है यानि जज्मिन वक्फ देता है फैसला वक्फ देता है इस पूरे मामले के अंदर लेकिन कलेक्टर या डिप्टी कलेक्टर स्तर के अधिकारी सर्वे का काम करेंगे यानि यहाँ पर बाइजनेस के चांसिस नहीं होंगे वक्फ पर सियासी धर्या दिली का आज खुलासा मैं करता हूँ मनमौन सिंग की सरकार ने जाते जाते 2014 से पहले जाते जाते ठीक पहले जब उनका नोटिस पीरिट चलना था मनमौन सिंग सरकार ने दिलनी में 123 संपत्या वक्फ को दी इनकी कई करोड उपए कीमत आकी गई है और आर्टियाय में खुलासा हुआ अर्विंद केजडिवाल की सरकार ने वक्फ को 101 करोड उपए दिये अब आप सुनिए 5 मार्च 2014 पांच मार्च 2014 को चुनाब से एन पहले संपत्ती दी गई यानी जब अचार सहीता लग चुकी थी लगने वाली थी उसके आस्पास ये काम कर दिया गया और 2015 से 2022 के बीद 7 साल में ये रकम दी गई ये आपके सामने है लेकिन आज का बड़ा सवाल क्या है आज का बड़ा प्रश्ण है क्या वफ के बहाने वोट बैंक साधरे का खेल चल रहा है और मेरे साथ बात करने के लिए कौन कौन है मंच पर आईए आपको परिशे करा देता हूँ मेरे साथ वारिष पठान है साजिद रशीदी है मेरे साथ इस चर्चा में रिजवान एहमद है मेरे साथ अजीज खान है समाजवादी पार्टी के नेता मैं सबसे पहले वारिष पठान आपके पास आता हूँ अगर वक्ष भी चलेगा तो हर्स क्या है। अच्छी बात है। बात नंबर तो अभी आपने बहुत सारी चीज बताई कि आपती कि अभी आपका हिंदू एंडूमेंट बोड है करना टका टामिल नाडू में। उसमें क्या किसी मुसल्मान को अब एंट्री दे सकते हैं। नहीं दे सकते हमारे सिख भाईयों का है सिख प्रबंदक कमिटी। उसके अंदर सिर्फ सिख इससा ले सकता है कोई बाहर वाला आदमी आके नहीं ले सकता है। मुसल्मान नहीं आ सकता तो सरकार को मुसल्मानों के ही अंदर क्यों आना है क्यों वक्त के अंदर सरकार को एंटरफियर करना है वक्त बोर्डर वक्त ट्रेबुनल के सरकार के जो यह है क्यों छिनना चाहती है सरकार उससे हमने पहले दिन से कहा आमीज भाई जो मुसल्मानों की भलाई की बाते कर रहे न यह सब धकोसला है धकोसला अगर मुसल्मानों की इतनी फिकर होती तो सरकार खामोश जब क्यूं बढ़ी आती जब मुसल्मानों के घरों को बिना नोटीज दे बुल्ड़ोजर के बड़ी बारी जाता है तब सरकार की नियत में खोट पॉप पंद्रा सो साल पुराना पर एक गाउं है तमिल नाडू के अंदर वहाँ पर एक मंदिर है उसको वक्ष क्लीम कर रहा है बद्लाद कर देके गाँ है वक्ष बिजयपी स्पोक्सपोर्सन रिपला थो मेरा सवाल यह है शेदाद पुनावाला क्या वक्त के बहाने वो अपना वोट बैंक साध रहे हैं तो आप लोग भी अपना वोट बैंक साध रहे हैं क्योंकि आज समाजवादी पार्टी के एक सांसद है उन्होंने मोहिबुल्ला नद्वी ताहब उन्होंने बोला कि इसलाम के बारे में कुरान के बारे में बीजेपी वाले तैय नहीं करेंगे उसको तैय करने का अधिकार तो मेरा है देखे अमीश जी वक्फ तो बहाना है मुस्लिम वोटर बैंक को भड़काना है आपको याद है कि कुछ हफते महीने साल पहले यही वारिस पठान आकर कहते थे सिये आएगा मुस्लिम की नागरिकता चिंग जाएगी सिये लागू हो गया मुस्लिम की नागरिकता चिंगी क्या आज यही वारिस पठान आपर आकर क्या कह रहे है यह कानून वक्फ आएगा मुस्लिमों की जमीन चिंग जाएगी आज तो बिल भी आ गया है और जेपीसी चला गया है कौन सा प्रावदान है स्पेसिफिकली अमीश जी आपको दिखा दे जिसमें की मुस्लिमों की जमीन च फिर वो प्रॉपर्टी जहां पर जिसका ओक्यूपेशन है वो दिखाए कि हमारे पास कागज है वरना वो प्रॉपर्टी गई और अगर उसको अपील कर दी है तो ट्राइबूलर में चला जाए ऐसा कोई अधिकार किसी धार्मिक ग्रूप के पास है यहां पर मुस्लिम आय सब्सक्राइब कर अधिकारी बनाया जाता है पर आज क्या का जा रहे है डियम को सर्वे ऑफिसर बढ़ाया जाएगा वक्त में तो यह बोल रहे हैं कि संविधान के खिलाफे ना संविधान के तहट दो कानून लाए गए थे कॉंग्रस के द्वारे यह कॉंग्रस का असली स सब्सक्राइब करने का कोई अधिकार नहीं बचा और 1995 में एक वक्त आता है जिसमें की साजीद रशीदी ओ या वारिष पटान हो वह कहीं पर भी कह दे कि यह वक्त भी जमीन है तो वक्त भी जमीन कहलाएगी है अगर अधिकार के लिए तरस्था रहे और और साजी ड्रशी इओ वारिष पटान हो उनको पूरा अधिकार है की स्पेशल वारिष पटान अ को त्रीटमेंट के यो चाहिए यह स्पेशल ट्रीट्मेंट तो जैन को को नी चाहिए बौ container पार्ची को नी चाहिए वहारे सिख भायों को भी नशाएई यह स्पेशल ट्रीट्मेंट क्यों चाहिए आप किसी की भी जमीन पर अब भलत के हैं यह तो वक्ष का हक है वक्त होती है अले जो मुसालमान थे हमारा एंसेट सवाप की नियत से उन्वों की बड़ाक्टी को किसी बीप्रोपटically को पुछ भी बोल देंगे काफी प्रॉपर्टी पे मारी मस्जीद है हमारे मदरस है हमारी खान का है तो क्या सब को अब ले लेंगे जब और बात नंबर दो भी आपने का कि बाहर से गर क्लेक्टर आया तो क्या रहे क्या करेंगा उनके आप एक अट्रॉनॉमस बॉड़ी है वगवोर्ट इसका डिर्क इसके कुछ काम हो रहा हो तो कोई काम नहीं है आप अपने गलत बोला आपने बोला यह उट्रॉनॉमस बॉड़ी नहीं है और नोमस बॉड़ी नहीं है वक्ष ऑट वक्ष ऑड़्य धर्मिक बॉड़ी की तरह चल रही है मैं अब आपको एक अग्जामपल मताता हूँ और इस देश के सामने मैं एक अग्जामपल को रखता हूँ और एक्जामपल आपने हो सकता है पहले सुना हो या ना सुना हो लेकिन यह सुन लीजिए तमिलाडू में ये तरिचुरी में एक गाउं है और जमीन बेचने का एक व्यक्ती का चब सत्से सामना हुआ जमीन पर पहले ही वक्फ बोर्ड का दावा किया हुआ था केबल एक जमीन पर नहीं बलकि पूरे गाउं पर और 33 में हिंदू बहूल गाउं है ये तमिलाडू का और वहाँ पर एक मंदिर है जो 1500 साल पुराना है पूरा गाउं हिंदू बहूल है लेकिन उस पूरे गाउं पर हक जमा रहा है वक्फ बोर्ड अब बताईए ये कैसे हो गया मैंने इसने बोला ना जो अधिकार हमारे सिक भाईयों को नी चाहिए जैनों को नी चाहिए पार्सियों को नी चाहिए पौदों को नी चाहिए वो अधिकार क्यों चाहिए वक्फ बोर्ड के दरी है यह तमिल्लाडू के गाओं का एक। पर आपके सामने है। हंदू बहूल गाओं वकफशा था पर कैसे ओगया। gestures शो नंग करेंगे । किसीं को बहुत पर ने करने के लिए किस को बेजा और कौन बेज़ेगा कों करेगा time क्रेंग आगर करेंगे यह सानु करेंगे तो ही वेवर्प बोर्ड ये स closing करेंगे तो फूर का उसके भलट करता है मतलब वजाए कि यह सविधान सनमत है यह सविधान सनमत है है आप सब्सक्राइबा और हो वाइलेशन पर सब्सक्राइब्स पर अब ने काफी जगा बीजेपी की सरकार है जो पॉइंट किये गए वो इस पेशल ट्रीट्मेंट जो किसी की जमीन पर किसी की दुकान पर अपना हग बेशुदा जटा सके और उसके बाद इसके बाद ने भी हमिले की वो ठीक है कि नहीं है कि एक चोटा कमेंट एक चोटा कमेंट क्योंकि वारिस भाई भी बैरिस्टर है उनको पता होगा प्रिंसिपल्स ऑफ नैच्रल जस्टिस कहता है कि अपने ही कौज में आप जज नहीं बन सकते मतलब की वक्त नहीं दावा किया और वक्त ही तैग करेगा ये दोनों चीज नहीं नहीं हो सकती पहली बात दूसरी बात मैं इसे पूछना जाता हूं और बड़ी सिंपल बात है अभी आपने तमिलाडू के गाउं का जिसमें 500 साल पुराना मंदिर इन्हों ने कहा हमारे बाप दादाओं ने छोड़ी थी मान्यवर इसलाम जब नाजिल हुआ हमारे उपर व वो अलग भी जह है सुनिये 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 मेरी बाद बीश में मत करें औरी बात कर दीजैंगे इस पहुंच के अपपनी बात कीजिए ने यामिज घी अमीज जी लॉजिकल बात कर रहा हूं प्रीस ठोड़ी सी बात समजने की कोशिक कीजिए जोडा सो साल पहले प्रॉफिट मुहमब्न के समय पर इस्लाम हमारे पर नाजिरों के बाद इसलामिक लौए उसमें मतलब की 1500 साल पुराना मंदिर कैसे क्लेम हो गया वक्फ में जब वक्फ आया ही 1400 साल के बाद के दूसरी बात ताज महल क्लेम कर दिया आपने कि सुनी वकबोड का है तो जज ने पूचा कि बताओ कि शाहजां का डॉक्ताज के लिए चोड़ा था तो वारिस पठान बत का यह लैंड ग्रैविंग रुके का था आज लैंड ग्रैबर्स वर्च शौदा मुस्मिम है अब लैंड ग्रैबर्स के साथ है और यह लोग्त ने था पूब है तो वह उसको केस तर्ड़ कि अटाएंगा वीजेपी सरकारों कि सफकर करना कि यह समयरी पावर्ट दिना चाह अगर हमारे सांसद ने ये कहा कि सड़कों पर उतरने की बात कई परदर्सन की बात कई तो इतों संबेधानिक है इसमें बुरा क्या है इसमें कौन से ऐसी बात कह दी बड़ी आपती जनक की जिसको आप कह रहें किसाब आपके सांसद ने ऐसी बात कह दी संबिधान ने हग दिया है कि अगर आपके मरजी के खलाब कोई भी आवाज उठाना है या कोई भी आपकी मरजी के खलाब कोई भी सिस्टम है तो आप सडकों पे उतर कर अपनी बात को बहुत ही सांती प्रिये ढंक से उठा सकते है इसमें बुराई क्या है ये संबिधान ने इस चीज़ का हग दिया है पहली बात दूसरी बात मैं लगाता देख रहा हूँ अभी सहजाद पुना वाला तमाम तरीके की बाते कर रहे है देखिए ये बिल का मकसद क्या है इस चीज़ को समझना बहुत अहम है देखिए बिल बहाना है सहजाद जी और वक्त का जो लैंड है उसको साधना है सरकार की नियत पर सवाल है आज सरकार जिस तरह तमाम लैंड को उसने इधर उधर ट्रांसफर कर दिया हतिया लिया अपने मित्रों को दे दिया चाहे वो डिफेंस का लैंड हो चाहे वो आपका रेल का लैंड हो चाहे नजूल का लैंड हो तमाम लैंड आप लैंड को देखे किस तरह सरकार ने बड़ी ख़बर पैरिस ओलम्पिक में भारत को ब्रॉंज मेडल मिला है पैरिस ओलम्पिक में होकी में भारत को ब्रॉंज मॉडल मिला है लगातार दूसरा ओलंपिक है जितमें भारत को ब्रॉंज मॉडल मिला है ये बहुत बड़ी खबर है ओलंपिक में भारत को अब तक चार ब्रॉंज मॉडल मिल चुके हैं और ओलंपिक में होकी में भारत को बड़ा मैडल मिला है ब् कई देश का जो दिल था वो तूट गया था लेकिन हौकी में भारतिय हौकी टीम ने शांदार प्रदर्शन करते हुए सीधे तीधी लड़ाई में पेन को दो एक से मात दी है यह बहुत बड़ी खबर है और ऑलम्पिक्स में भारतिय हौकी टीम का लगातार के दूसरे adalah क्पर बहुत बड़ी खबर है भारत को यह मैदल अपने आप में है क्योंकि हमारा रास्ट्री खेल हैं हौकी इसलिए भारत के लिए बहुत-बहुत- saya बा然后 है अब तक कि छार ब्रॉंस मेडल प्रगड सिंग अपना बायान जारी कर रहे हैं आई देखते हैं वो क्या कह रहे हैं क्योंकि लास्ट सेकंड में भी स्पेन को बहुत प्रणटी कॉनल मिले खर जैसे कहते हैं न कि जो हुआ अच्छा हुआ और भारत को इसी के साथ पिषली वारी वाला जो լैडल है वो मेंटें किया है तो मेरा क्या है कि बहुत खुशी के पल है आमरीत हमारे साथ है आमरीत अनन्द इसके बाद अब क्या होगा देखिए ये इसका इंतिजार काफी लम्हों से चल रहा था हमीश की होकी का स्टोडिमा अपसर फिर से लॉट कर आए आपको याद होगा इससे पहले जो आप डोकियो और उंपे के ले थे वहाँ भाती थी ब्रॉंज मेडल जीता था और उसके बाद जगी थी कि एक तारिस साल का सुका खसब हुआ था जब आपके पास आठ गोर्ड मैडल एक रजजस में अज़ाफा हुआ है यारी होकी के अरब बात करूँ अब तक इतिहास में ये तेरवा मैडल होकी के जुड़ चुका है ब्रॉंज मैडल की तौर पर तो एक बड़ी खबर थी हमीश उमीद भारती टीम से थी जिस तरह से उनका तेवर था जो तरह से जोशने वो खेल रहे थे कि वो जरूर लेकर यहां पर स्वाण बदक आएंगे लेकिन एक मुकाबला खराब रहा वहां से वाबस हुए हैं लेकिन स्पेन के खिलाफ जो भा अगातार साल है भारत को ब्रॉंज मेडल मिल रहा है जी बहुत बड़ी बात है बहुत खुशी की बात है एक रोमांचित मैच के अंदर लेकिन सही बात तो यह हमारी इस टीम को जो सोने के पदक की दावेदार थी उसका मुझे बहुत अफसोस है कि आज हमें डेफनेटली बहुत मैट सूने का पदक हासिल करने वाली टीम ती इस तरह से खेल खेला इन्होंने हमारी पूरी टीम में हर्मन पैजा अचित को पूरी टीम बिल्कुल पूरे देष को यही था कि सोना लेकर आएगी यह टीम लेकिन ब्रांज लेकर आई है लेकिन विने शोगाट के अब लोटते हैं अपनी चर्चा के ऊपर अब लाए और हम चर्चा कर रहे हैं अजीज खान बोल रहे थे कि ऐसा उन्होंने कलत क्या बोला? उन्होंने बोला कि İslam के बारे में कुरान के बारे में फैसला आप करेंगे या मैं करूँगा जी रिजवान तो गलत तो किसीने कुछ नहीं बोला लेकिन वक्ष का एक्ट जो ह उसको लेकर जब सरकार उसमें एक बदलाव की बात कर रही है तो उसको लेकर बवाल क्यों मच रहा है या हक मारा जा रहा है आप लोगों का आपको लग रहा है जी शुक्रिया जेहन बंदे मातरम देख लीजेगा बीच में कोई ना बोले पहली चीज अमीज भाई बहुत डायलॉग सुने कोई इसलाम का मैटर है कुरान का मैटर है फलाना है और कोई इंटरक्षियर नहीं कर सकता आज बहस भी देख रहा था ये बताईए हमीजी ये जो बिल आया था ये एक्ट जो बना था ये 1955 में वफ एक्ट बना था बड़ा मासूम सा सवाल है 1955 में ये वफ एक्ट बना था सरकार ने इसमें छेड़चाड 1995 में भी करी amendment لے کے آئی سرکار نے اس میں چھیڑ چھار 2013 میں بھی کی amendment لے کے آئی यार जब 1995 में और 2013 में 2013 में सरकार چھیڑ شार कर रही थी तब तो اسلام खत्रे में नहीं आया था तब तो कुरान खत्रे में नहीं आया था वो आमीज इस मारे नहीं आया था क्योंकि उन چھیڑ छछार के δम पर زمین کے لٹیرو کو فائدہ ہو رہا تھا अगर اسلام خطرے में था तो 1995 में amendment का पोटेस करते ना जैसे आज कर रहे हो लेकिन जहां पर तुम्हारा फाइदा हो रहा था तुम amendment के लिए चुप रहे जहां तुम्हारा नुक्सान हो रहा है तुम कहरो इसलाम खत्रे में है ये है इन लोगों का दोरा चेहरा पहली चीज़, दूसरी बात, जमीन के लिटोरों से एक बात याद आई, मिस्टर जावेद एहमद हैं, ये मेरी बात नहीं है, इन्होंने कल एक इंटरव्यू दिया है, ये वक्फ वेलफेर सुसाइटी के फोरम के चेर्मेन है, जावेद ए एहमद, ये पठान जाकि उसको चेक कर लें, उन्होंने अपने परसों के इंटरिव्यूं में बताया है कि तैलंगाना में OEC परिवार ने तीन हजार करोण की वफ की संपत्ती पर कवजा कर रखा है, ये मेरा बयान नहीं है, ये जावेद एहमद का बयान है, पोस्ट भी ब लड़ाई होती है, अमीश भाई एजा लॉयर बता रहा हूं, और मुझे यहाँ पर प्लीज आप लॉयर या एडवोकेट लिखा करिए, ये मुसलिम स्कॉलर और मुसलिम धर्धरम ग्रू की देश में कोई इज़त भी रह गई है, तो आप एडवोकेट लिखा करिए मुझ का अधिकार है उस जमीन के लिए लड़ने के लिए, अधिकार है, एक टाइटल सूट तयार करो, सीनियर डिवीजन में जाओ, अपने कागज लगाओ, सिविल कोट में जाकर इसका मुकदमा करो, पर्थम दिरिश्टिया कोट आपके कागज देखेगा, दूसरी पार्टी को कोट नोटिस इशू करेगा, दूसरी पार्टी अपने कागज लेके आएगी, मुकदमा चलेगा, अगर आपके कागज सही होंगे, जमीन वफ को मिल जाएगी, बहुत अच्छी बात है, जैसे हर टाइटल सूट में होता है, जैसे रामंदर में हुआ, यार ये बीच में ट् सरकार पे हमला है, कि ये बिल किसी भी हाल पे मनजूर नहीं है, वक्त में किसी परकार का शंशोदन अस्विकार ये होगा, श्विकार नहीं है, सरकार की मन्चाब बहत खराब है, ये का है, मद्नी साब ने सीधा बयान आ रहा है, मैं सीधा रूख करता हूँ, इस पर परिचित, लैंड ग्राइबर्स है, वो दूसरों को कह रहे हैं कि जमीन हडपने का प्लान बनाया जा रहा है, अफजाल अंसारी की पार्टी ये कह रही है, उनसे पूछ लीजिए कि 9 लाक एकर से जादा की प्रॉपर्टी आज की तारिक में वक्त में है, कमाई कितनी होती ह ये हमारे समाजवादी पार्टी के नेता बैठे है ना, जो वक्त चलाता है और उसमें फ्री क्रीटमेंट नेता है, बिना कोई एक रुप्या लिए, इसी वक्त की जमीन बाद, और दूसरी बाद, दूसरी बाद, उन्होंने कहा, इनके एक सांसत ने, जी जी बोली, बोली, तो अब वो सडकों पर बादलादेश टम्पलेट, अभी तो आप देखि रहें, सलमाण खुर्शीद ने भी टम्पलेट को स्विकारा है, मनिशंकर रायर ने भी स्विकारा है, तो मुहिबुला नधूई जी ने भी वही टम्पलेट अपना है, कि सडकों पर म्याय होगा, स अजीज कान अजीज कान अजीज कान रिजवान की बात का भी जवाद हो शेदात की बात का भी जवाद हो पॉर्टी सेकंड अजीज कान देखे अमीज भाई देखे ये देखे इनकी तुस्ती करण की राजनीती देखे ये कहां से किस चीज को कहां पर जोड़ते हैं देखे इ नहीं जाना हूँ कि जो यह बिल आप ला रहे हैं अमेंड करके जरा बताईए फाइदा क्या है वर्क बोर्ड का फाइदा क्या एक भी फाइदा बता दीजिए कौन सा इसा कांसर ने जिस्टे के फाइदे के लिए आना थी एक तक अजीज का बिल वक बोर्ड के मुनाफ़ के या देश के मुनाफ़ के लिए दा सेकेंड पिल किसके लिए आता है देश के वाइदे के लिए अभी सख्याद ने कहा तो सब्सक्राइब बचे हुए अभी बोलने के लिए अरे अजीज भाई बस आप इतना बता दो कि 1995 और 2013 में जब आमेंडमेंट आये थे आपने विरोध क्यों नहीं किया था पस इतना बता दो ठीक है अजीज का जवाब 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 बिरोध बिरोध इसलिए नहीं किया था क्यूंकि नियत ठीक थी आज आपकी नियत ठीक नहीं है मनसा ठीक नहीं है आपना चाहते हैं वो चाहते हैं नियत गलत है वक बोड की जो संपत्ती है वो अपने मित्रों को देना चाहते हैं उस पर उपर नियुक्त देना और चुनिए नहीं तो वक्ट पैक से चेर चाब तो तक्लीफ है यह सोच पर सवाल है यह मतलब तब वक्त के आट में जब छेर चाड नहीं थी अब यह चेर चाड है अमीज भाई इसका मतलब आज अजीज खान साहब यह बोलना है कि यह नियत पर और एक प्रिजम्शन के मारे विरोध कर रहे हैं और किसी तरक के आधार पर विरोध नहीं कर रहे हैं क्योंकि इनको लग रहा है नियत खराब है इसलिए यह विरोध कर रहा है अरे मेरे भाई यह कौन सा लोग तंत्र है जहां पर नियत का भी आपको पता चल जाता है अजीज भाई तीकि यह अजीज खान जब राम लिला के टाइटल सूट की बात थी तो वो केस अधालत में लड़ा गया वो कोई बोर्ड में थोड़ी लड़ा गया तब प्रश्ण यही है कि यह स्पेशल स्टेटर्स क्यों चाहते हैं कि यह कश्मीर की तरह 370 वाला स्टेटर्स क्यों चाहते हैं हम वक बोर्ड के अंदर लगता है अवाज ओके साजिद रशीदी कुछ कहने जाते हैं साजिद रशीदी यह स्पेशल स्टेटर्स क्यों साजिद रशीद जी स्पेशल स्टेटर्स क्यों ओके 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 यहां जानकारियां घलत रखी जा रही हैं जी कैसे कुछ लोग यह कहते हैं कि साभ 1955 में एक्ट बना उनीस सो पच्पन में नहीं बना वक्फ एक्ट बनाए 1954 में 1923 में बना आपकी जानकारी घलत है 1923 में कैसे बन जाएगा बहुत बढ़ जाएगा अग्रेजों नेरा नमर है बिलने का चुप रही है नमर एक दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ निस सो चबवन में वक्वेक्ट आया उसके बाद में सरकार ने पूरे हिंदुस्तान में सर्वे किया और 1970 में गजट आया जिसकी कोपी मैं आपको दिखा रहा हूँ इस पे लिखा हूँ भारत सरकार और दिल्ली सरकार ने को जो जो प्रपरटीज मिली उनकी पूरा ब्यूरा इसमें है 1970 में गजट आया फिर वकबोड बनने शुरू होगे हर स्टेट में 1995 में एक संचोदन आया जो 2013 में जाके लागू हुआ 2013 में कोई संचोदन नहीं आया जिननों को की जानकारी नहीं वो जो जो चाहें अंशंड बगें 1995 में संचोदन आया 2013 में जाके उस पर अमंडमेंट आया उस पर अमल दरामद हुआ उस दिन कोई संचोदन नहीं हुआ नमबर एक उस संचोदन में सिर्फ एक पावर वकबोड को दी गई कि दिल्ली वकबोड का जो भी CEO रहेगा उसको इतनी पावर रहेगी कि वो 54 का नोटिस दे कर अपनी जो भी प्रोपर्टी उसकी एकोपाइड है नाजाइज कब्जे में है उनको छुड़ा सकता है SDM के माद्ध हम से और दिल्ली पुलिस के माद्ध हम से 2013 के बाद जब अमंडमेंट आया उसके बाद में 2014 में सरकार बन गे बीजेपी की उसके बाद में जितनी भी केसिज हैं ना SDM ने कोई समर्थन किया वकबोड का ना दिल्ली पुलिस ने किया और कोई भी संपत्ती दिल्ली वकबोड अपनी नहीं ले पाया मतलब कबजे होना बंद हो गए आप के रहें कि मतलब फिर 2014 के बाद जब नरेंद मोदी के सरकार आई तो फिर जो आप चाहते थे उस तरह के कबजे नहीं होगा मेरे प्रस्ट का भी जवाब अगर दे देते हैं ये स्पेशल प्रिवलेज क्यों चाहिए जनाब को देखे ये मेरे हाथ में एक और पेपर है ये आट दस पन्नो का पेपर है और इसमें दिल्ली के अंदर जो प्रोपरटी है वकबोड की उनमें सब चिनहित है जो डॉक्र मन्मोन सिंग की कांगरेस की सरकार आपको रिटर्न गिफ्ट देखे गई थी पांच मार्च दोज़ादा चौदा का गजट है जी जो प्रोपरटी हमें मिली थी उसमें केंदर सरकार और उसकी एजनसियां धाई सो बिगे पर काबिज है दाई सो बिगे पर ची के जवाब ले लेते हैं सवाल का जवाब नहीं सुनेंगे आपने पूरा बोला साथ नहीं जवाब नहीं खत्ब होना तुम्हादा जी पुनावाला जी अरे इस्पेशल हमें प्रिविलेज क्यों चाहिए आदेखे अभी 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 अजीज खान ज जो यह अमेंडमेंट आया है rudessworks की रिपोत सचर कमेटी रिपोर्ट नाइन जेपीसी THEul Minor siya कि अभावाब ऑला अचाथा होगा वाइथे प्रो अक्ाउंटबिलिटी प्रो ट्रांसपरेंसि प्रो विमिन प्रो ब्रौडब बेसिंग तलब की कि जादा से जादा मुस्लिम समाज उसमें आएंगे जो असली असली हगदार है सुर लीजे मेरी बात दस सकेंड मैं समाप कर दूँगा जो असली हगदार है 200 करोड की इंकम बारह हजार करोड इंकम आनी चाहिए वह नहीं आ रही है क्योंकि वहां पर घपला घुटाला लैंड ग्राविंग हो रही है तो उन लोगों को मिलेगा तो इसमें दुख्की क्या बात है और तीसरी बात जो मैं साजिद रशीदी जी पे बड़े सम्मान पूर्वक पू मिलेगा यह तो अच्छा है कि आपके कौम की महिलाओं को आगे बढ़ाने का भी बड़ा मौका होगा मैं दिल्ली वखबोड की आपको बता देता हूं दिल्ली वखबोड में साथ मेंबर होते हैं जिनमें से दो महिलाए होती हैं साथ में से दो महिलाए और लड़ी होती हैं आप नया क्या कर रहे हैं उसमें? क्या नया कर रहा है? और उसमें शिया, बरेलवी, सुनि सारे लोग आते हैं. ऐसा नहीं है कि उसमें कोई नहीं आता है. ये गलत परशुप्चन आप लोगों में फैलाना चाते हैं कि साब यह हो रहा है, हम ऐसा करेंगे. विरोध किस है तो सही है तो जो हमारे प्रोपर्री सरकार के पास तो वापस कर दीजिए यह कम सेisником किराय दे जिए अगर आप की नियत सही है उस पर क्यों इनहीं भूलते आप कि आप नहीं करना चाहते हैं तो कि और ड़ापना चाहते हैं आप सारी जमीनों को खाना चाहते हैं मैं सवाल पूछा तो वक बोर्ड की सुन लिजे सुन लिजे तीन लाख प्रॉपर्टी थी दोजार नौ में उसकी कुल एरिया की साइज लगबश चाहिए वैलू किसने ना की ना प्रॉपर वह सुन लिजे ना वह सुन लिजे ना वह आपको लगता है कि इस पूरे मामले में आप प्रिवलेश चाहते हैं स्विधान के दाएरे में सब एक बराबर है लेकिन आप स्पेशल ट्रीट्मेंट चाहते हैं पूरी हमारी आरे बोलने दो बीच बीच में बोलने की आदत खराब है अमीज भाई सबसे पहले तो अमीज भाई मैं आपके माधियम से भारती होकी टीम को ठेड़ सारी मुबारक बादी पेश करना चाहता हूं कान से पदक जीतने पे भारत के लिए बहुत ही अच्छा वक्त है कि हमारे खिलाड़ी वहां से मैडल लेकर आएंगे पूरे कोच को पूरी टीम को बहुत बूबारक बादी चगदे इंडिया बात नमबर दो सुप्रीम कोट ने क्या कया वफ के उपर वन सब वफ ऑल्वेज अवक्फ आप ना उसको बेच सकते ना उसमें ठर्ट पार्ट की जमीन एक्जामपल बता रहा हूं उसमें दस एकड़ के अंदर कबरस्ताने समझ लो तो बाकी की जो 20 एकड़ बची है जो हमारा अधिकार वाली है हमारे बेवाओं का विद्वाओं का उसके अंदर जो हक है वो जमीन सरकार अपने ताबे में ले लेना चाहती है यह हकीक ची के लिए जो दो कि जो दूंएन पजार लिए जिए वाली जी जी पैनलिस को यह बता दीजे कि जाके मुसल्मान वख अक उननेस सो तैस पढ़ ने जो कह रहे थे आजा आजादी से पहले एक्ड कैसे आ गया भारत को आजाधी भी इंडिपेंडिस एक्ड के तहे तहुत म पहली चीज़ अभी भाई ने कहा कि हम सर्वे नहीं कराना चाहते कोईकि हमारी जमीन हड़प ली जाएगी मेरे भाई तुम हिंदूस्तान में सर्वे भी नहीं करने दोगे तुम कागज भी नहीं दिखाओगे भाईया तुम चाहते क्या हो दो मिनट में मैं काफ़ दिखा रहा हूँ मैं काफ़ दिखा रहा हूँ सम्वेदान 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 पहली चीज़ पहली चीज़ पहली चीज़ दूसरी बात ये बताईए को इस बात का जवाब नहीं दे रहो आप जवाब ले नहीं रहे हमीज भाई कि सीधे सीधे सिल को जाका टाइटल सूट की लडाई क्यों नहीं होनी चाहिए वैस्करा जजज और और पूरी प्रणाली वक्ष की क्यों चलेगी यह जायज बात है यह हर इंदुस्तानी के मन में बात होगी वेते कहते हैं सविधान के सविधान के आगे सब बराबर है लेकिन इसी सविधान के दायरे में आप एक special treatment चाते हैं और यह special treatment का सबसे बड़ा एक्जामपल है